फ्रेंड्स नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GS Vision Academy पर। तो हम उच्च शिक्षा विभाग प्रयोगशाला टेक्नीशियन भर्ती परीक्षा को लेकर के हमारा टॉपिक है पर्यावरण का महत्वपूर्ण mcq। पर्यावरण से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो सारे कवर करेंगे और ये हमारा प्रैक्टिस सेट के रूप में तीसरा होगा, क्योंकि पहला प्रैक्टिस सेट हमने भूगोल का जारी किया था, आपने नहीं देखे हैं तो आप जरूर जा कर के देख लें उसे, क्योंकि प्लेलिस्ट बना दी हूँ प्रयोगशाला तकनीशियन सहायक भर्ती परीक्षा 2024, उसमें जा कर के आप देख सकते हैं भूगोल का जारी हुआ था, फिर साइंस का हुआ था, उसके बाद ये प्रैक्टिस सेट तीसरा है, ओल्ड क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व कराया गया है। तो चलिए जल्द शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल में अगर पहली बार जुड़े हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन में ऑल सेलेक्ट करके जरूर रखिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तत्काल मिलता रहे। चलिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखेंगे, उसके साथ साथ देखिए इन्वायरमेंट में किस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसमें बेसिक क्वेश्चन भी देखेंगे और करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चन भी हम देखेंगे। तो चलिए पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। हाल ही में नीले रंग की चींटी की नई प्रजाति की खोज किस राज्य में की गई है? देखिए पहला क्वेश्चन है, तो ये जो है असम, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और मेघालय। तो देखिए कहाँ की गई थी, मेघालय हो गया, ये मेघालय है। तो देखिए पहला का सही आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश में अभी जो है नीले रंग की चींटी की नई प्रजाति की खोज की गई है। देखिए ये अच्छे से याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश। आइए इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं इससे। भारतीय शोधकर्ताओं ने हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के जैव विविधता हॉटस्पॉट सियांग घाटी में, कौन सी घाटी में अगर आपसे पूछा जाए हॉटस्पॉट जो सियांग घाटी है उसमें एक विशिष्ट प्रकार के नीले रंग की चींटी की खोज की, चींटी की प्रजाति की खोज की गई है। तो याद रखिएगा कौन सी घाटी है, सियांग घाटी। ये भी आपके इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। अगला क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस हर साल कब मनाया जाता है? देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन ये पूछा ही जा रहा है, बहुत सारे एग्जाम में देख रहे हैं तो पूछा जा रहा है, इसलिए एक बार रिवाइज के तौर पर देख रहे हैं। 3 जून, 4 जून, 5 जून और 6 जून। तो सही आंसर है 5 जून। दूसरे का सी जो है करेक्ट आंसर है। अब चलिए देखते हैं इससे इंपॉर्टेंट फैक्ट। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 1972 में स्टॉकहोम सम्मेलन के दौरान 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में घोषित किया था। कब किया गया था? तो स्टॉकहोम, स्टॉकहोम जो सम्मेलन हुआ था, कब हुआ था? 1972 में। तब जो है 5 जून को पर्यावरण दिवस के रूप में घोषित किया गया था। तो ये भी क्वेश्चन बन सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट अगर बनता है वो सारे आपको याद रखना है। आप अपने से भी जांच करके देखें आपसे कितने क्वेश्चन सही होते हैं। चलिए तीसरा है, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के आधार पर कौन सा बिजली संयंत्र काम करता है? अब देखिए भूतापीय ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल विद्युत संयंत्र, परमाणु संयंत्र। सही आंसर है जल विद्युत ऊर्जा। सी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण के आधार पर पृथ्वी का ये जल विद्युत संयंत्र काम करता है। अगला क्वेश्चन है, देखिए खाली स्थान प्रदूषण की कोटि या तीव्रता को कम करना या समाप्त करना है। देखिए वातन, एरोसोल अवशोषण और उपशमन। तो सही आंसर उपशमन, डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, 1973 में आयोजित विश्व पर्यावरण वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे WED का पहला थीम क्या था? अब देखिए WED का फुल फॉर्म भी आ सकता है, तो क्या है? वर्ल्ड इन्वायरमेंटल डे, पहले तो यही याद रखना है हमको। 1973 में आयोजित हुआ था विश्व पर्यावरण दिवस, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे का पहला थीम क्या था? देखिए ये इसलिए पूछा जा रहा है क्योंकि हिस्ट्री से संबंधित रिलेटेड है पहले। तो ये क्या था? ओनली अर्थ। क्या था? ओनली अर्थ। ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस हर साल 5 जून को दुनिया भर में मनाया जाता है। देखिए 5 जून को दुनिया भर में मनाया जाता है, ये क्वेश्चन भी कर लिए हैं। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, 2023 की वर्ष की थीम क्या था? देखिए 2023 में थीम क्या था? A tree for peace, time for nature, beat air pollution, solution to plastic pollution. तो सही आंसर क्या है? Solution to plastic pollution, D यहाँ पे करेक्ट आंसर है। और ये जो है इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि व्यापम में अगर नज़र डालें तो 2023 से भी करंट अफेयर क्वेश्चन ज़्यादा उठाया जा रहा है, तो इसलिए 2023 से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है? देखिए इन्वायरमेंट वाला है तो ये राष्ट्रीय उद्यान अभ्यारण्य से भी संबंधित क्वेश्चन आ सकते हैं आपके। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है? तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक। तो सही आंसर होगा इसका केरल। कहाँ है ये? केरल में है पेरियार राष्ट्रीय उद्यान। अगला है, मृगावनी राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है? देखिए मृगावनी राष्ट्रीय उद्यान तेलंगाना, उड़ीसा, महाराष्ट्र और त्रिपुरा। तो सही है तेलंगाना के हैदराबाद में है ये मृगावनी राष्ट्रीय उद्यान। तो 8 का ए जो है करेक्ट आंसर होगा। नौवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं, गंभीर रूप से लुप्त प्राय सफेद पीठ वाले गिद्ध का घर कोरिंगा नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? देखिए 90 नंबर का क्वेश्चन, सॉरी 9 नंबर का क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, झारखंड और मणिपुर। तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये आंध्र प्रदेश किससे है? ये जो है सफ़ेद पीठ वाले गिद्ध का घर कौन सा है, ये भी याद रखना है, कोरिंगा नेशनल पार्क। और ये कहाँ है? तो आंध्र प्रदेश में है। ये तीन क्वेश्चन यहीं से बन जाते हैं, तो तीन तरीके से आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, घाटी गांव वन्य जीव अभ्यारण्य किस जानवर के लिए प्रसिद्ध है? अब देखिए ये ओलिव रिडेल, रिडले कछुआ, गैंडा, गिद्ध, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। तो ये घाटी गांव वन्य अभ्यारण्य जो है ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए क्या है, प्रसिद्ध है। 10 का डी जो है करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? ये एकदम करेक्ट, इसका आंसर आप कमेंट करें मेरे आंसर बोलने से पहले। 1985, 86, 87 और 88। तो देखिए पर्यावरण संरक्षण अधिनियम जो है, क्योंकि पर्यावरण हमारे कोर्स में इसलिए पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कर रहे हैं, ये 1986 में 11 का बी जो है करेक्ट आंसर है। ये किस वर्ष पारित हुआ? तो उन्नीस सौ छियासी में। अगला क्वेश्चन है, हाथियों की सुरक्षा तथा हाथियों की आबादी बढ़ाने के उद्देश्य से हाथी परियोजना यानी प्रोजेक्ट एलिफेंट कब शुरू की गई? देखिए ये कब शुरू की गई है ये ध्यान रखिएगा, ऐसे क्वेश्चन हमारा बन सकता है क्योंकि एग्जाम एग्जाम के दृष्टिकोण से ये हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं। तो ये कब की गई थी? देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे, बयानवे, तिरानवे और चौरानवे। तो बारहवां नंबर का जो क्वेश्चन है ये उन्नीस सौ बयानवे में जो है प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत की गई थी। तो ये याद रखना है आपको, बारहवां का बी करेक्ट आंसर। तेरहवां नंबर देखते हैं, वाराणसी में भारत डेनमार्क सहयोग परियोजना के संदर्भ में एस एल सी आर का क्या अर्थ है? एस एल सी आर तो देखिए क्या है, स्वच्छ नदियों पर सतत प्रयोगशाला, स्वच्छ नदियों पर स्मार्ट प्रयोगशाला, स्वच्छ नदियों के लिए वैज्ञानिक प्रयोगशाला और स्वच्छ नदियों पर रणनीतिक प्रयोगशाला। सही आंसर है स्वच्छ नदियों पर स्मार्ट जो है प्रयोगशाला। तेरह का बी जो है करेक्ट आंसर है। चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, चलिए, कौन से देश हरित रणनीतिक साझेदारी में शामिल है जिसके कारण एस एल डी आर का निर्माण हुआ है? तो कौन सा देश है ये? भारत और जर्मनी, भारत और डेनमार्क, भारत और जापान, भारत और फ्रांस। तो अभी हमने देखा ये भारत और डेनमार्क है, बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। चलिए पंद्रहवें नंबर क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी के वायुमंडल में ओजोन की कमी का प्राथमिक कारण क्या है? देखिए पृथ्वी के वायुमंडल में ओजोन की कमी का प्राथमिक कारण क्या है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Carbon dioxide, methane, chlorofluorocarbon, nitr nitrous oxide. तो सही आंसर होगा ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण ओजोन की कमी का ये प्राथमिक कारण है। तो ये सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है और बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए कौन सी गैस जिम्मेदार है? ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और आर्गन। तो सही आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये ग्रीन हाउस गैस के लिए, ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए जिम्मेदार है। सोलह का सी करेक्ट आंसर है। सत्रहवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, भारत में मानसूनी वर्षा से किन प्रमुख फसलों को सहायता मिलती है? देखिए किन प्रमुख फसलों को सहायता मिलती है मानसूनी वर्षा से, तो आइए देखते हैं। गेहूं, जौ, जई और राई, चावल, मक्का, कपास, सोयाबीन और गन्ना। सही आंसर है बी। तो देखिए चावल है, मक्का भी है, कपास भी है, सोयाबीन भी है और गन्ना भी है। आगे देखते हैं, आलू टमाटर तो आएगा ही नहीं, सेब संतरे आएगा ही नहीं, तो बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है सत्रह का। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा अट्ठारह नंबर का, बंगाल की खाड़ी में 2024 के पहले प्री मानसून चक्रवात का क्या नाम है? देखिए ये जो है मई में टकराया और इस मानसून चक्रवात का क्या नाम है? तो चक्रवात रेमल, चक्रवात टाइफून, चक्रवात अम्मान और कोई नहीं।
तो सही आंसर है यहाँ पे चक्रवात रेमल। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। जितने भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन है, इसका कराने का मतलब वो है कि सारे इस टाइप के क्वेश्चन, चक्रवात, कौन सा चक्रवात कहाँ आया, कौन सा किस प्रदेश में, किस देश में, तो ये सारे क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, कौन सा मानसून आमतौर पर हर साल मई के अंत जून के पहले सप्ताह में केरल में स्थापित होता है? उत्तर पूर्वी मानसून, दक्षिण पश्चिम मानसून, शीतकालीन मानसून और ग्रीष्मकालीन मानसून। सही आंसर है दक्षिण पश्चिम मानसून। भारत में वर्षा किससे होती है? दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। चलिए अगला क्वेश्चन है, 10 मई 2024 को पृथ्वी पर आए शक्तिशाली सौर तूफान का क्या कारण था? देखिए इसका क्या कारण था, सौर ज्वालाएं, कोरोनल मास इंजेक्शन, चंद्रग्रहण, सूर्य ग्रहण। सही आंसर है कोरोनल मास इंजेक्शन की वजह से ये सौर तूफान का कारण था। ये सौर तूफान कोरोनल मास इंजेक्शन सूर्य से प्लाज्मा और चुंबकीय क्षेत्र के निष्कासन के कारण हुआ था। अब देखिए कैरिंगटन इवेंट दर्ज इतिहास का सबसे शक्तिशाली भूचुंबकीय तूफान सितंबर उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, 2018 से लगातार चार वर्षों तक किस शहर को दुनिया का सबसे प्रदूषित राजधानी का दर्जा दिया गया है? देखिए 2018 से लगातार चार वर्षों तक कह रहा है दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी का दर्जा दिया गया है। मुंबई, नई दिल्ली, बीजिंग और टोक्यो। तो सही आंसर है नई दिल्ली। 21 का जो है बी जो है करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, फरवरी से देखिए फरवरी से इकतीस मा-, इकतीस मार्च 2024 तक राष्ट्रपति भवन नई दिल्ली में मनाया जाने वाला उद्यान उत्सव 2024 क्या है? एक संगीत समारोह, एक शानदार फूल उत्सव, एक फूड कार्निवल और एक सांस्कृतिक प्रदर्शनी। तो सही आंसर है एक शानदार फूल उत्सव। 22 का बी जो है करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, रिपोर्ट के अनुसार भारतीय राज्य में तेंदुए की आबादी सबसे अधिक दर्ज की गई है। कहाँ की गई है? राजस्थान, केरल, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। सही आंसर है मध्य प्रदेश में जो है सबसे तेंदुए की सबसे अधिक आबादी दर्ज की गई है। आगे देखते हैं, इससे इंपॉर्टेंट फैक्ट है कुछ। पर्यावरण और वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने एक रिपोर्ट जारी की जिसमें बताया गया कि तेंदुओं की आबादी 2018 में बारह हज़ार आठ सौ बावन से बढ़ करके तेरह हज़ार आठ सौ चौहत्तर तक पहुंच गई है। तो ये कहाँ देखने को मिला? ये मध्य प्रदेश में, याद रखेंगे, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट हो सकते हैं हमारे एग्जाम के लिए। अगला है चौबीसवें नंबर का क्वेश्चन, दुबई में कॉप 28 में बनी यूएस यूएई आम सहमति का प्राथमिक फोकस क्या है? तो नवीनीकरण ऊर्जा की ओर परिवर्तन, 2050 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्राप्त करना, जलवायु को वित्त बढ़ाना, वैश्विक साझेदारी को मजबूत करना।
तो देखिए इसका आंसर क्या होगा 24 नंबर का, इसका सही आंसर होगा 2050 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्राप्त करना। अब देखिए 14 दिसंबर 2023 को समाप्त होने वाला कॉप 28 वैश्विक जलवायु परिवर्तन प्रयासों में एक महत्वपूर्ण मोड़ है, जिसमें एक सौ अंठानवे देशों ने भाग लिया। और ये ध्यान रखिएगा कितने देश थे, एक सौ अंठानवे देश भाग लेने वालों का दल लक्ष्य जो था वो ग्लोबल वार्मिंग का 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित करना था। ये भी इंपॉर्टेंट है। एक सौ अंठानवे देशों ने भाग लिया था, जिसमें ग्लोबल वार्मिंग को कितना तक कम करना था, 1.5 डिग्री सेल्सियस तक। ये याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में, ये भी और एक क्वेश्चन बन सकता है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिसंबर 2023 में भीषण चक्रवाती तूफान मिचौंग ने किस राज्य के तट को पार किया? देखिए 25 नंबर क्वेश्चन, तो ये तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा। सही आंसर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश को ये भीषण चक्रवाती तूफान था और इसका नाम क्या था, मिचौंग। और मिचौंग क्या है, किससे रिलेटेड है, ऐसा भी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। तो ये क्या है, एक ये चक्रवाती तूफान है, याद रखेंगे मिचौंग। और ये किस राज्य के तट को पार किया, तो आंध्र प्रदेश का, ये भी याद रखना है। ये हमारा प्रैक्टिस सेट है दोस्तों, बहुत लोग कमेंट करते हैं कि इसमें क्वेश्चन नहीं आया। आप जितना पढ़े हैं, हम तो पढ़ते बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन प्रैक्टिस यहाँ पे करते हैं, कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं और नहीं भी आया तो आप प्रैक्टिस करके आप अपनी तैयारी को अच्छे से मजबूती प्रदान कर सकते हैं। दिल्ली में आई ई वन वाहन प्रणाली का उद्देश्य क्या है? देखिए 26 नंबर, ध्वनि प्रदूषण को कम करने के लिए, साइकिल के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए, यातायात की भीड़ को संबोधित करने के लिए, वायु प्रदूषण से निपटने के लिए। तो 26 का डी जो है करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और एक चीज़ और बता दूं मैं, हम यही उद्देश्य से बनाते हैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट कि इसमें से क्वेश्चन पूछा जाए। पूरा भरसक प्रयास होता है कि सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कराया जाता है। इसके अतिरिक्त ये भी ध्यान रखें, आप नोटबुक से और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें, क्योंकि इसी टाइप के क्वेश्चन थोड़ा सा उस टॉपिक से ज़्यादा पूछा जाता है। जिस टॉपिक में लगातार रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा रहा है उस क्वेश्चन को हम ज़्यादा देखते हैं। तो देखिए वायु गुणवत्ता नियंत्रण के संदर्भ में ग्रेप फोर का क्या अर्थ है? देखिए ग्रीन हाउस न्यूनीकरण कार्य योजना फोर, वायु प्रदूषण पर सरकारी प्रतिबंध चरण फोर, श्रेणीबद्ध प्रतिक्रिया कार्य योजना चरण फोर, वायु जनित कणों पर अत्यधिक प्रतिबंध संस्करण फोर। तो देखिए 27 नंबर का सही आंसर है श्रेणीबद्ध प्रतिक्रिया कार्य योजना चरण फोर, सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा 27 का। चलिए 28 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। किस संगठन ने दुनिया भर में लू और चरम मौसम के प्रभाव के बारे में चेतावनी जारी की है? विश्व स्वास्थ्य संगठन, विश्व मौसम विज्ञान संगठन, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, जलवायु परिवर्तन अंतर्राष्ट्रीय पैनल। तो देखिए 28 का ये विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने जारी किया है, तो ये ध्यान रखेंगे 28 का बी करेक्ट आंसर है। 29 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। सरकार की योजना के अनुसार राजमार्गों पर, देखिए सरकार की योजना के अनुसार राजमार्गों पर क्या चीज़ कहा गया है?
यहाँ पर सरकार की योजना के अनुसार राजमार्गों पर स्टील बैरियर को बदलने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाएगा? देखिए 29 नंबर क्वेश्चन, तो ये कंक्रीट, लकड़ी, बांस और प्लास्टिक। तो सही आंसर है बांस का। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी इस टाइप से क्वेश्चन बन सकते हैं आपके। अगला क्वेश्चन है नमामि गंगे मिशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और पूछ, पूछा भी जा सकता है। नमामि गंगे मिशन का प्राथमिक लक्ष्य क्या है? नए बांध बनाने के लिए गंगा नदी का कायाकल्प संरक्षण करना, गंगा के किनारे पर्यटन को बढ़ावा देना, गंगा पर नए पुलों का निर्माण करना। तो देखिए ये क्या है, गंगा नदी का कायाकल्प और संरक्षण करना, ये इसका क्या है, लक्ष्य है, उद्देश्य है नमामि गंगे का। तो थर्टी का बी जो है करेक्ट आंसर है। चलिए थर्टी वन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पृथ्वी के वायुमंडल में ओजोन की कमी का प्राथमिक कारण क्या है? अब ये क्वेश्चन हम पहले कर चुके हैं, तो ये कमेंट जरूर करें आप लोग, अभी ही किए हम लोग। ये चार ऑप्शन है, कमेंट करके बताएं थर्टी वन का कौन सा आंसर आएगा। Carbon dioxide, methane, chlorofluorocarbon, nitrous oxide. तो ये रिवीजन के रूप में लिया गया है, तो इसे आप कमेंट करके बताएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगस्त 2024 में तीन और आर्द्र भूमियों जोड़े जाने के बाद भारत में रामसर स्थलों की कुल संख्या कितनी हो चुकी है? Seventy five, eighty, eighty five, ninety. देखिए तो नाइन्टी सही आंसर क्या होगा? थर्टी टू नंबर का क्वेश्चन, ये एटी फाइव हो चुका है। और वो कौन कौन से तीन नए रामसर स्थल है? यहाँ देखिए तमिलनाडु में, आ, यहाँ तमिलनाडु में नंजरायन पक्षी अभ्यारण्य, तमिलनाडु में कांजुवेली पक्षी अभ्यारण्य, मध्य प्रदेश का तवा जलाशय। ये भी तीन रामसर स्थल जोड़े गए हैं, ये और हैं, तो ये इस तरह से याद रखना है। अगला क्वेश्चन है उड़ीसा में चिल्का झील, इससे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। उड़ीसा में चिल्का झील एशिया का सबसे बड़ा खारे पानी का लैगून झील है। देखिए लैगून है जो अपने पक्षी अभ्यारण्य के लिए जाना जाता है, ये भी ध्यान रखेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अगला है राजस्थान में केवलादेव घाना, केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान एक यूनेस्को, देखिए यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल जो अपनी पक्षी आबादी के लिए प्रसिद्ध है, यूनेस्को का विश्व धरोहर स्थल है ये भी केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान का। और पश्चिम बंगाल में सुंदरवन, सुंदरवन वेटलैंड दुनिया के सबसे बड़े मैंग्रोव वन का हिस्सा है। अब देखिए ये सुंदरवन कहाँ है, तो पश्चिम बंगाल में है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। और गंगा ब्रह्मपुत्र नदियों द्वारा बनाया जाता है, ये भी आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखना है। और सबसे बड़े मैंग्रोव वन का हिस्सा है कौन, सुंदरवन का डेल्टा है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे बनते हैं इन्वायरमेंट को लेकर के आपका। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल में खोजी गई इस पारंबम सिद्धू दुर्ग की एक प्रजाति है, सांप की एक प्रजाति है ये, सिंधु दुर्ग, मकड़ी, छिपकली और मेढक। तो थर्टी थ्री नंबर का ये मकड़ी की प्रजाति है, थर्टी थ्री का बी करेक्ट आंसर है। नया ही क्वेश्चन आपको देखने को मिला है, पूरा नया क्वेश्चन ही बनाया गया है। हाल ही में भारत के पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? दिल्ली, मुंबई, सूरत और केरल। तो सही आंसर है ये मुंबई पर किया गया है और बहुत इंपॉर्टेंट है, ये करंट से संबंधित जानकारी है। अगला देखते हैं, इस सम्मेलन इस सम्मेलन का सरकारी प्रयासों का लाभ उठाना लक्ष्य है। नागरिक समाज और सामुदायिक समुदाय सामुदायिक को शामिल और नवीन जलवायु सेवाओं अनुकूलन प्रौद्योगिकियों को विकसित करना था। ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन और क्वेश्चन और ये अंतिम क्वेश्चन है। देखिए, भारत का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान विश्व धरोहरों में शामिल है? केवला केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, मानस राष्ट्रीय उद्यान, नंदा देवी जैव विविधता राष्ट्रीय उद्यान रिजर्व और ग्रेट हिमालय राष्ट्रीय उद्यान। केवल एक, केवल दो, एक दो, एक दो, तीन और चार। तो देखिए दोस्तों, इसका आंसर चाहे तो आप एकदम अच्छे से डिटेल में लिख करके ये केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए है आप कमेंट कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर है डी। आप भी कमेंट करें, आप भी अपना आंसर ज़रूर बताएं। तो देखिए ये डी करेक्ट आंसर है और इन्वायरमेंट में ये कंप्लीट होता है। और आपको वीडियो चाहिए इन्वायरमेंट का तो कमेंट कर दीजिएगा, और आ सकता है। और सिलेबस वाइज अब हम अध्ययन करेंगे कौन कौन सा इनकम्प्लीट है, उस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे उस एमसीक्यू के माध्यम से। तो आज, आज के वीडियो में आप सभी को आपके एग्जाम के लिए बहुत बहुत शुभकामनाओं के साथ जय हिंद। ये वीडियो अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करना नहीं भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।